गुड मॉर्निंग क्लास एट्थ हम पढ़ रहे हैं subject English reader lesson number fifteen हम स्टार्ट करेंगे। The chapter name is the ant and the grasshopper ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। When I was a very small boy, I was made to learn by heart certain of the fables of La Fontaine and the moral of each was carefully explained to me. जो इसका राइटर है इस स्टोरी का वो बोलता है कि जब मैं छोटा लड़का था छोटा बच्चा था तो मुझे कई सारी फेबल्स फेबल्स मतलब मोरल स्टोरीज नैतिक कहानियाँ सुनाई जाती थी किसकी? ला फाउंटेन की। राइटर का नेम है उनकी और हर उसका कहानी का मोरल मतलब उससे क्या शिक्षा मिलती है मुझे अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता था। Among those I learn a fable और उन्हीं में से मैंने एक कहानी सुनी थी the ant and the grasshopper grasshopper चींटी और टिड्डे की। Which is devised to bring home to the young the useful lesson that is an imperfect world industry is rewarded and giddiness punished. In this admirable fable, the ant spends a laborious summer gathering its winter store while the grasshopper sits on a blade of grass singing to the sun. आप सबने भी स्टोरी कभी ना कभी ज़रूर सुनी होगी और इससे क्या मोरल मिलता है कि जो भी मतलब इस अपूर्ण दुनिया में इंडस्ट्रीज रिवार्डेड मतलब जो मेहनत है उस जो मेहनत करता है उसको सफलता मिलती है और गिडीनेस पनिश्ड और जो काम नहीं करता लेज़ी रहता है उसे सज़ा मिलती है। तो इस फेबल में क्या होता है आंट चींटी जो होती है वो पूरी गर्मी मतलब मेहनत करके क्या करती है खाना इकट्ठा करती है कब के लिए सर्दियों के लिए। और जो दूसरी तरफ़ ग्रास होपर होता है वो अपना घास पे बैठा रहता है और गाना गाता रहता है। विंटर कम्स और जब सर्दियाँ आती हैं तो आंट जो चींटी होती है वो उसके पास तो क्योंकि उसने पहले से खाना इकट्ठा करा होता है तो आराम से अपना जीवन बिता रही होती है, लेकिन जो ग्रास होपर होता है उसका, उसके पास खाना नहीं होता, बिल्कुल खाली होता है वो। तो वो किसके पास जाता है? आंट के पास और थोड़ा सा उससे खाना माँगता है। Then the ant gives him a classic answer. तो आंट उसको क्या जवाब देती है कि what were you doing in the summer time, तुम गर्मियों में क्या कर रहे थे? Saving your presence I sang I sang all day night. वो कहता है तुम्हारा भला हो, मैं तो गाना गा रहा था और सारा दिन और सारी रात बस गाना ही गा रहा था। You sang why then go and dance. तो आंट उससे बोलती है तुम गाना क्यों गा रहे थे, तो ठीक है अब जाओ और डांस भी करो। I do not ascribe it to perversity on my part, but rather to the inconsequence of childhood, which is deficient in moral sense, that I could never quite reconcile myself to the lesson. तो इसमें मतलब जो स्टोरी सुनी थी उसने अपने चाइल्डहुड डेज़ में जब वो बॉय था वो राइटर, तो वो कहता है कि मैं इस स्टोरी को बिल्कुल भी समझ नहीं पाया था अपनी जिद के कारण नहीं, बल्कि उस टाइम क्योंकि हम छोटे होते हैं जब हमें थोड़ी मोरल सेंस की कमी होती है, तो वो कहता है कि मैं नैतिक भावना की वजह से इस स्टोरी का जो मोरल था अच्छे से समझ नहीं पाया था।
My sympathies were with the grasshopper और जो मेरी सहानुभूति थी वो किसके साथ थी? टिड्डे के साथ थी, चींटी के साथ नहीं थी, बल्कि टिड्डे के साथ थी। एंड फॉर सम टाइम मतलब उसे ऐसा लगता था कि चींटी को उसको खाना दे देना चाहिए था। लेकिन और कुछ टाइम के लिए तो मैं क्या करता था कि जब भी मुझे कोई चींटी दिखती थी तो without putting my foot on it तो मैं उसके ऊपर बिना पैर रखे नहीं रहता था। मतलब कोई भी चींटी दिखती थी तो उसको पैरों से नीचे दबा देता था। In this summary and I as I even discovered since entirely human fashion I sought to express my disapproval of prudence and common sense मतलब जब वो थोड़े बड़े हुए तब उन्हें मतलब इसकी जो समरी थी, जो मोरल आया, अच्छे से समझ में आया इस स्टोरी का। I could not help thinking of this fable वो इस फेबल को मतलब इस स्टोरी को सोचे बिना नहीं रह पाए। When the other day I saw George Ramsay lunching by himself in a restaurant जब उन्होंने एक रेस्टोरेंट में जॉर्ज रामसे को क्या करा लंच करते हुए देखा। मतलब उनका एक फ्रेंड था जॉर्ज रामसे तो वो गए एक रेस्टोरेंट में, देखा कि वो लंच कर रहे थे। तब उन्हें इस स्टोरी का जो उन्होंने बचपन में सुनी थी the ant and the grasshopper उसके बारे में ध्यान आया। I never saw anyone wear any expression of such deep gloom मैंने इससे पहले कभी भी किसी को इतनी गहरी ग्लूम मतलब उदासी उदासी में नहीं देखा था। He was staring into space वो स्पेस की तरफ़ मतलब अंतरिक्ष, आकाश की तरफ़ देख रहा था। He looked as though the burden of the whole world sat on his shoulder वो ऐसा लग रहा था जैसे पूरी दुनिया का भार उसी के कंधे पर है। किसके? जॉर्ज रामसे मतलब वो बहुत ज़्यादा उदास बैठा हुआ था। I was sorry for him मुझे उसके लिए बुरा लग रहा था। I suspected at once that his unfortunate brother had been causing trouble again I went up to him and out my hand तो मुझे लगा मतलब मुझे डाउट हो गया कि ज़रूर जो इसका भाई है मतलब जो उसका एक भाई था जॉर्ज रामसे का तो इस बार भी उसकी वजह से ही ये क्या है, परेशानी में है। तो मैं उसके पास गया और मैंने पूछा how are you तुम कैसे हो? I am not in hilarious spirit तो उसने जवाब दिया कि मैं बहुत अच्छा नहीं हूँ। Is it Tom again तो मैंने पूछा कि क्या ये फिर से टॉम है? मतलब कि टॉम की वजह से ही तुम परेशान हो? उसके भाई का नाम क्या था? टॉम। तो ही साइड उसने आह भरते हुए कहा हाँ ये टॉम ही है। मतलब उसकी वजह से ही मैं परेशान हूँ। Why don't you check him तुम उन्हें उसे मतलब उसको चेक क्यों नहीं करते हो? You have done everything in the world for him तुमने सब कुछ किया है उसके लिए। You must know by now that he is quite hopeless और अब तक तो तुमको समझ जाना चाहिए कि वो बिल्कुल भी क्या है होपलेस है, आशा रहित है मतलब कि उससे कोई होप नहीं रह सक, रख सकते कि वो सुधरेगा। I suppose every family has a black sheep Tom had been a sore trial to him for twenty years मुझे, मेरा ऐसा मानना है कि हर फैमिली में एक ब्लैक शीप मतलब कि बेकार आदमी होता है मतलब कोई जो है वो ख़राब होता है। तो टॉम जो है वो हमेशा ऐसा ही मतलब बीस सालों से वो बहुत परेशान दे रहा है।
उनकी फैमिली को। He had begun life decently enough. He went into business, married and had two children. They were perfectly respectable people and there was every reason to suppose that Tom Ramsay would leave a useful and honourable career. मतलब कहते हैं कि उसने लाइफ शुरू की थी अच्छे से, मतलब ऐसा नहीं कि वो शुरू से ही ख़राब था, उसने लाइफ बहुत ही अच्छे से सिंसियरली शुरू की थी। वो बिज़नेस में गया, मतलब उसने बिज़नेस किया, शादी भी की और उसके दो बच्चे भी थे। वो बहुत ही रिस्पेक्टेबल मतलब सम्मानित सम्मानित व्यक्ति थे और देर वाज मतलब हर कारण था ये सोचने का कि टॉम रामसे का जो करियर होगा वो क्या होगा, बहुत ही सम्मानजनक होगा। बट वन डे, लेकिन एक दिन अचानक ही उसने बिना किसी वार्निंग के, बिना किसी को कुछ बताए, ही अनाउंस्ड कि उसने अनाउंस कर दिया कि that he didn't like to work and that he was not suited for marriage, कि उसे काम करना अच्छा नहीं लगता और ना ही वो शादी के लिए सूटेड है, मतलब शादी उसके लायक है। He wanted to enjoy himself, वो मतलब उसने बोल दिया कि वो ना ही काम करना चाहता है, वो ना ही वो शादी का बोझ उठाने के लिए तैयार है, तो वो तो केवल अपने आप को एंजॉय करना चाहता है। He would listen to no explanation, उसने कहा कि मैं अब कोई इस विषय में एक्सपोज एक्सपोचुलेशन मतलब आर्ग्यूमेंट्स, कोई भी तर्क वितर्क नहीं सुनना चाहता। ही लेफ्ट his wife, उसने क्या करा, अपनी पत्नी को छोड़ दिया और अपने ऑफिस में जो काम वो करता था वो भी छोड़ दिया। He had a little money and he spent two happy years in the various capital of Europe. उसके पास बहुत ही थोड़े पैसे थे और उसने दो साल खुशी खुशी बिता दिए यूरोप की अलग अलग कैपिटल्स में। र्यूमर्स ऑफ his doings, और उसके जो वो काम करता था उसकी अफवाह, र्यूमर्स मतलब अफवाहें उसके रिलेशंस में टाइम टू टाइम पहुंचती रहती थी। मतलब जो उसके रिलेटिव्स थे, रिश्तेदार थे, उन्हें पता चलता रहता था किसी ना किसी से कि वो क्या क्या काम कर रहा है। And they were profoundly shocked, और वो उसके कामों को सुनकर बहुत ही ज़्यादा हैरान होते थे। He certainly had a very good time, वो निश्चित रूप से उसका अच्छा टाइम बीत रहा था। They shook their head and asked what would happen when his money was spent. तो वो मतलब जब भी कोई उन्हें बताता था तो वो बोलते थे तब क्या होगा कि जब उसका पैसा ख़त्म हो जाएगा। दे सून फाउंड आउट, तो उन्हें पता चला कि मतलब जब उसका पैसा ख़त्म हो गया तो उसने क्या करना शुरू कर दिया, ही बोरोड, उसने पैसा उधार लेना शुरू कर दिया। He was charming and unscrupulous, unscrupulous, वो मतलब चार्मिंग था, मतलब कोई भी उसकी तरफ क्या हो जाता था, अट्रैक्ट हो जाता था, आकर्षित था वो, और अनस्क्रपलस मतलब कोई भी उसकी बातों में आ जाता था। I have never met anyone whom it was more difficult to refuse a loan. कहता कि मैं कभी ऐसे इंसान से नहीं मिला जिसने कि उसको लोन देने को, मतलब जो भी वो उनसे कर्ज मांगता था, पैसे मांगता था किसी इंसान से, तो वो उसको मना नहीं कर पाते थे, मतलब उसको लोन देने के लिए मना करना बहुत मुश्किल था, वो इतना चार्मिंग था। He made a steady income from his friends And he made friends easily उसकी जो थी वो थोड़ी थोड़ी इनकम इसी तरह अपने फ्रेंड से बना लेता था बोरो कर करके, और उसके जो दोस्त थे वो भी आसानी से बन जाते थे। But he always said that the money you spend on necessities was bring the money that was amusing to was the money you spend on luxury. उसका ये मानना था, वो हमेशा कहता था कि जो भी मनी तुम नेसेसिटीज़ पर मतलब अपनी ज़रूरतों पे खर्च करते हो, वो तो क्या होती है, बोरिंग होती है है ना, वो उसमें मज़ा नहीं आता। लेकिन जो मनी तुम अपने एन्जॉयमेंट के लिए खर्च करते हो या लग्जरीज़ के लिए खर्च करते हो, मतलब अपनी सुख सुविधाओं के लिए, जैसे महंगे महंगी गाड़ियों में घूमना, महंगे महंगे होटल में खाना खाना, कपड़े पहनना, इसमें तुम्हें आनंद आता है। मतलब ये मानना था उसका टॉम का। For this he depended on his brother George और वो इन सब के लिए किस पे डिपेंड करता था, किस पे निर्भर था, अपने भाई जॉर्ज पर। He did not waste his charm on him वो उस पर अपना चार्म नहीं चलाता था, मतलब जैसे वो और लोगों को बातों में बहला फुसला कर पैसे लेता था, जॉर्ज पर उस ट्रिक से काम नहीं करता था। जॉर्ज क्योंकि गंभीर आदमी था और उस पर उनकी जो मतलब वो चार्म था उस पर उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। जॉर्ज वाज रेस्पेक्टेबल, जॉर्ज सम्मानित व्यक्ति था। Once or twice he fell to Tom's promise of amendment and gave him considerable sum in order that he might make a fresh start. एक या दो बार तो वो टॉम की मतलब टॉम उससे वादा करता था कि मैं सुधर जाऊंगा, तो उसकी बातों में आ गया और उसने उसको कंसिडरेबल मतलब बहुत अच्छी पैसे, बहुत ज़्यादा पैसे उसको दे दिए कि शायद अब ये नई शुरुआत करेगा। ऑन this Tom boat, लेकिन उसने क्या करा, टॉम ने उन पैसों से एक मोटर कार खरीद ली और थोड़ी सी क्या खरीद ली, बहुत ज़्यादा ज्वेलरी, आभूषण खरीद लिए। But when circumstances faced George to realise that his brother would never settle down, he washed his hands off him. लेकिन जब ऐसा हुआ कि परिस्थितियाँ ऐसी हो गईं कि जॉर्ज को एहसास हो गया कि अब उसका जो भाई है वो कभी भी सेटल डाउन मतलब कभी भी वो सुधरेगा नहीं, तो उसने उससे he washed his hands off him मतलब उससे अपने हाथ खींच लिए, उससे पीछा छुड़ा लिया। Tom began to blackmail him. It was not very nice for a respectable lawyer to find his brother shaking cocktails behind the bar of his favorite restaurant or to see him waiting on the box seat of a taxi outside his club. तो जब जॉर्ज ने उसको पैसे देने बंद कर दिए तो टॉम ने क्या करा, उसको बिगन टू ब्लैकमेल हिम, उसको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। और एक किसी भी मतलब जो जॉर्ज था वो रेस्पेक्ट बहुत ही सम्मानित वकील था और उसके लिए अच्छा नहीं था कि उसका भाई क्या करता था, उसी के फेवरेट रेस्टोरेंट में कॉकटेल्स मिलाता था और देखता था कि वो ड्राइवर का काम कर रहा है। Tom said that to serve in a bar or to drive a taxi was perfectly decent occupation, but if George could oblige him with a couple of hundred pounds he did not mind of the honour of the family giving it up. तो टॉम ने उससे कहा कि वैसे तो एक बार में काम करना या फिर टैक्सी को ड्राइव करना बहुत ही डिसेंट ऑक्यूपेशन है, मतलब इस काम करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर जॉर्ज उसको पैसे दे देगा, हंड्रेड पाउंड्स दे देगा, तो वो फैमिली की इज्जत के लिए काम छोड़ देगा। तो जॉर्ज ने उसको क्या करा, पैसे दे दिए जिससे वो ये काम करना छोड़ दे।
तो इस तरह से अब वो अपने भाई को ब्लैकमेल करने लगा था। Once Tom nearly went to prison George was terribly upset he went into the whole discreditable affair really Tom had gone too far तो एक बार क्या हुआ? तो टॉम तो बिल्कुल जेल जाने लगा था। मतलब ऐसी नौबत आ गई थी कि उसको जेल जाना पड़ता। और जॉर्ज जो था वो बहुत बुरी तरह अपसेट, परेशान हो गया था। Really Tom had gone too far उससे लगने लगा कि वास्तव में अब तो टॉम बहुत दूर जा चुका है मतलब बिल्कुल हाथों से निकल चुका है। He had been wild thoughtless and selfish वो बिल्कुल मतलब वाइल्ड हो चुका है, जंगली हो चुका है मतलब बहुत ही बेकार हो चुका है थॉटलेस विचारहीन हो चुका है और स्वार्थी हो गया है। But he had never before done anything dishonest लेकिन उसने कभी भी किसी के साथ बेईमानी नहीं की थी। By which George meant illegal की वो क्या लगे कि अवैध हो मतलब गैर कानूनी हो, उसने ऐसा कोई काम नहीं किया था। And if he had been prosecuted he would assuredly he by convinced by convicted but you can not allow your only brother to go लेकिन उसे लगा कि अगर उसे ऐसा, अगर उसने करा है तो उसे दोषी पाया जाएगा। मतलब अगर उसने किसी पे मतलब किसी ने उस पर दोष लगा दिया और वो नहीं देख सकता कि उसका भाई कहाँ चाहे जेल जाए। तो द मो, द मैन टॉम तो इस बार उसने क्या करा कि एक आदमी को चीट करा, धोखा दिया। मतलब उसके साथ बेईमानी की, उसका नाम क्या था? क्रोनशा। वाज विंडिक्टेड और वो क्या था? विंडिक्टेड मतलब रिवेंजफुल। मतलब ऐसा पर्सन था वो क्रोनशा बदला लेने वाला मतलब ऐसा नहीं था, उसने ठान लिया था कि मैं इसको नहीं छोड़ूँगा। He was determined to take the matter into court और वो उसने बिल्कुल जिद पकड़ ली थी कि मैं ये मामला जो है कोर्ट तक लेकर जाऊँगा। He said Tom was a scoundrel and should be punished उसने कहा कि टॉम जो है वो धोखेबाज है और उसको पनिशमेंट मिलनी चाहिए। It cause George और जॉर्ज को पूरा मतलब ये जो मुसीबत आ पड़ी थी इसको संभालने में मतलब उसने सौदा किया और उसको इस पूरे मामले को सेटल डाउन करने में उसको 500 पाउंड उसने दिए क्रॉनशा को, ठीक है? क्योंकि उसने क्रॉनशा के साथ क्या करा, चीट किया और फिर उसने क्रॉनशा ने बोला कि मैं अब इसको कहाँ जेल भेजूँगा तो उसके भाई को ये अच्छा नहीं लगा कि उसका भाई जेल जाए तो जॉर्ज ने मामला दबाने के लिए उसको पैसे दिए। लेकिन बाद में क्या पता चलता है, देखिए I have never seen him in such a rage मैंने उसे कभी भी जॉर्ज को इतने गुस्से में नहीं देखा जब उसने सुना कि टॉम और क्रोनशा तो कहाँ चले गए हैं, मोंटी कार्लो। मतलब वो जो टॉम था वो क्रोनशा का बेवकूफ़ नहीं बना रहा था, वो एक्चुअल में अपने भाई का बेवकूफ़ बना रहा था। टॉम और क्रोनशा दोनों आपस में मिले हुए थे और उनका ये प्लान था कि अब हम इस तरह से जॉर्ज से पैसे लेंगे। तो उसने क्रोनशा को उसके पास भेजा कि तुम्हारे भाई ने मुझे चीट किया है और मैं कोर्ट में ले जाऊंगा उसको। तो उसने मामला सेटल डाउन करने के लिए पैसे दे दिए। लेकिन वो दोनों आपस में मिले हुए थे। उन्होंने क्या करा, जो पैसे उनको मिले एकदम से वो वहाँ कहाँ चले गए, मोंटी कार्लो चले गए। उन्होंने वो पैसे चेक जो था उसको कैश कराया जो जॉर्ज ने दिया था, और वहाँ पर उन्होंने एक महीने बहुत खुशी खुशी घुमाया।
बन आ, मतलब बहुत खुशी खुशी वो रहे। बीस सालों तक टॉम ने क्या करा? रेस घुड़दौड़ करी, जुआ खेला, अच्छे मतलब सुंदर लड़कियों के साथ वो घूमता रहा, डांस करा, महँगे महँगे होटलों में वो खाना खाता था और अच्छे अच्छे कपड़े पहनता था। वो हमेशा ऐसा दिखता था कि जैसे वो अभी बैंड बॉक्स से निकल कर आया, मतलब हमेशा फ्रेश दिखता था। वो फोर्टी सिक्स ईयर्स का था, लेकिन आप उसे देखकर कभी नहीं कह सकते थे कि वो थर्टी फाइव से ज़्यादा होगा, मतलब उसकी एज बहुत कम रहती थी, वो इस तरह से अपने आप को रखता था। He was the most amusing, वो बहुत ही अच्छी मतलब कंपेनियन था, मतलब हर हर किसी को उसका साथ पसंद था, अच्छा लगता था। और आपको पता था कि वो वर्थलेस मतलब वो बेकार है, फिर भी आप उसकी सोसाइटी एंजॉय करे बिना नहीं रह सकते। मतलब आपको पता होगा कि वो बेकार है, बिल्कुल यूजलेस है, लेकिन फिर भी आपको उसके साथ रहना अच्छा लगेगा। He had high spirits and unfailing on me for the necessities of his existence. I never lent him fifty pound without, मतलब वो कहता है कि मैंने कभी भी उसकी ज़रूरतों के लिए अगर उसे पैसा देना पड़े तो उसके लिए मना नहीं करा, और मैंने कभी भी उसको फिफ्टी पाउंड दिए तो मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मैं उसके कर्ज में हूँ। टॉम रामसे जानता था, मतलब हर किसी को जानता था और हर कोई टॉम रामसे को जानता था। You could not approve of him but you could not help liking him. तुम उसे अप्रूव नहीं करोगे, मतलब तुम मानोगे कि वो गलत काम करता है, लेकिन फिर भी तुम नहीं रोक पाओगे अपने आप को उसे लाइक किए बिना। Poor George only a year older than, और जो उसका भाई था जॉर्ज, वो उससे केवल एक साल बड़ा था अपने बेकार भाई से। और वो कैसा लगता था जैसे वो साठ साल का हो। और उसका भाई कितने था, टॉम फोर्टी सिक्स का था, वो थर्टी फाइव का लगता था। He had never taken more than a fortnight's holiday in the year of quarter. वो कहता है कि जॉर्ज ने तो कभी भी एक मतलब हॉलीडे भी नहीं लिया आ, साल में, पूरे साल में, मतलब वो छुट्टी भी नहीं लेता था एंजॉय करने के लिए। वो सुबह ऑफिस में जाता था at nine thirty and never left it till six. सुबह साढ़े नौ बजे तक पहुँच जाता था और कभी भी छः बजे से पहले वापस नहीं आता था। He was honest, industrious and worthy. वो ईमानदार था, मेहनती था और बहुत ज़्यादा क्या करता, काम करने वाला था। He had a good wife, उसकी अच्छी पत्नी थी। To whom he had never been unfaithful. उसने अभी कभी भी मतलब वो सोच भी नहीं सकता था उसके साथ धोखा देने की। और उसकी चार बेटियां थी और जिनके लिए वो दुनिया का सबसे अच्छा फादर था। He made a point of saving a third of his income and his plan was to retire at fifty five to a little house in the country where he proposed to cultivate his garden and play golf. His life was blameless. मतलब उसने एक प्लान किया हुआ था कि वो क्या करता था, अब इनकम, अपनी इनकम का थर्ड पार्ट, तीसरा हिस्सा बचा कर रखता था सेविंग के तौर पर। उसका प्लान था कि वो फिफ्टी की एज में, पचास साल का होगा, वो रिटायर हो जाएगा फिफ्टी फाइव की एज में, और वो छोटा सा एक घर लेगा और जहाँ पर वो अपना एक गार्डन बनाएगा और वहाँ पर गोल्फ खेलेगा। उसकी जो लाइफ थी दोष रहित थी, मतलब उसने अपनी लाइफ में कोई भी बेकार काम नहीं था, नहीं किया था। उसे खुशी थी कि वो बूढ़ा हो रहा है क्योंकि उसके साथ साथ टॉम भी बूढ़ा हो रहा था। उसने हाथ रगड़े और बोला, it was all very well. उसने बोला सब कुछ अच्छा था जब टॉम क्या था, यंग था, और गुड लुकिंग था और अच्छा दिखता था। But he is only a year younger than I वो मुझसे केवल एक साल छोटा है। In four years he will be fifty और चार साल बाद वो पचास साल का हो जाएगा। He won't find life so easy then तब उसे लाइफ इतनी ईजी नहीं लगेगी। मतलब उसे लगता था कि जब वो पचास साल का हो जाएगा तो थोड़ा लाइफ को लेके सीरियस हो जाएगा। I shall have thirty thousand pounds by the time और मेरे पास उस टाइम कितने पैसे होंगे? थर्टी थाउज़ेंड पाउंड्स तीस हज़ार पाउंड होंगे जब मैं फिफ्टी का होऊँगा। For twenty five years I have said that Tom would end in the gutter and we shall see how he likes it we shall see if it really pays best to work or to be idle उसने कहा, पच्चीस सालों से मैं उसे बोलता आया हूँ कि जो तुम्हारी ज़िंदगी है मतलब जिस तरह से तुम अपनी लाइफ जी रहे हो, तुम्हारा जो एंड जो तुम्हारा एंड होगा, वो किसमें होगा? नरक की तरह होगा। और हम, तब हम देखेंगे कि तुम्हें कैसा लगता है। है ना? We shall see हम तुमसे ये जानना चाहेंगे कि काम करना ज़्यादा अच्छा होता है या टू बी आइडल मतलब बेकार बैठे रहना। Poor George I sympathise with him तो वो राइटर कहता है कि बेचारा जॉर्ज, मुझे उसके साथ बहुत सहानुभूति है। I wonder now as I down beside him मुझे ऐसा लग रहा था, मैं उसके पास बैठा था कि कितनी गलत गलत चीज़ें टॉम ने जॉर्ज के साथ की हैं और जिसकी वजह से वो इतना दुखी है। Do you know what's happened now he asked me उसने मुझसे पूछा, तुम्हें पता है कि अब क्या हुआ? I was prepared for the worst और मैं अब तैयार मतलब इतनी ज़्यादा मैंने टॉम की हरकतें सुन ली थी कि वो कितना गलत गलत काम करता है तो मैं अब तो वर्स्ट मतलब सबसे बुरे सुनने के लिए तैयार था कि उसने अब उससे लग रहा था कि टॉम अब तो ज़रूर पुलिस ने उसको पकड़ लिया होगा, वो पुलिस के हाथों में होगा, ठीक है, पुलिस ने उसको पकड़ लिया होगा और ज़रूर जेल में होगा। George could hardly bring himself to speak तो अब वो बता रहा है तो बहुत मुश्किल से वो बोल पा रहा था। You are not going to deny उसने बोला कि तुम इस बात से तो मना नहीं कर सकते कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी, जॉर्ज कहता है कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी हार्ड वर्किंग मेहनती रहा हूँ डिसेंट रहा हूँ, इज्जत मतलब क्या रहा हूँ, मेहनती रहा हूँ, बिल्कुल रेस्पेक्टेबल सम्मानित रहा हूँ और स्ट्रेट फॉरवर्ड रहा हूँ। आफ्टर लाइफ ऑफ इंडस्ट्री इस पूरी मेहनत के बाद I can look forward to retiring मैं ये देख सकता हूँ कि मेरी एक छोटी सी इनकम होगी और मैं मतलब रिटायर होने के बाद मेरी छोटी इनकम एज अ सिक्योरिटी मुझे मिलती रहेगी। I have always done my duty in that state of life in which मैंने हमेशा अपनी ड्यूटी निभाई है, जिस भी उसमें सिचुएशन ने भगवान ने मुझको रखा है, मैंने अपनी लाइफ में अपनी ड्यूटी अच्छे से निभाई है। तो वो कहता है राइटर कि ट्रू हाँ ये बात सही है, तुमने अच्छे से काम किया अपनी पूरी लाइफ में। And you can not deny और तुम इस बात से मना नहीं कर सकते कि जो टॉम है वो बिल्कुल आइडल मतलब बिल्कुल बेकार रहा है, बिल्कुल मतलब उसने काम नहीं करा, वो ख़राब रहा है, गंदे गलत गलत काम करे हैं, है ना।
If there were any justice अगर कोई कहीं न्याय होता है तो उसको अभी कहाँ होना चाहिए? In the work house work house मतलब जेल में होना चाहिए। तो उससे कहता है कि जिस तरह से मैं काम करता हूँ मतलब मैंने अपनी पूरी लाइफ बिताई है इतनी मेहनत मेहनत से तो मुझे क्या है? मुझे तो मतलब एक अच्छी सी लाइफ जीनी चाहिए रिटायरमेंट के बाद मेरे पैसे आते रहे ना, मैं पीसफुल लाइफ जीऊँ। और जॉर्ज ने जिस, और टॉम ने जिस तरह से काम करे हैं, बिल्कुल बेकार रहा है, बिल्कुल आलसी रहा है ना, सारे काम छोड़ दिए हैं, है ना तो उसको कहाँ होना चाहिए? जेल में होना चाहिए। तो कहता है ट्रू हाँ ये बात सही है। George grew red in the face और इस टाइम जो उसका चेहरा था जॉर्ज का बिल्कुल गुस्से में लाल था। अ फ्यू वीक्स एगो बताता है कि तुम्हें पता है क्या हुआ? एक हफ़्ते पहले he become engaged to a woman old enough to be his mother उसने एक ऐसी औरत से शादी करी जो बिल्कुल बहुत ज़्यादा बूढ़ी थी उसकी माँ के समान। मतलब माँ के समान लगने वाली बूढ़ी औरत से उसने एक हफ़्ते पहले शादी कर ली, किसने? टॉम ने। And now she is dead और अब वो मर गई। And left him everything she had और सब कुछ जो भी उसके पास था छोड़ के चली गई। हाफ़ ए मिलियन पाउंड्स एक half a million pounds a yacht एक नाव मतलब इंजन से चलने वाली बोट होती है ना। अल हाउस इन लंदन एक लंदन में हाउस और एक हाउस एक कंट्री में। तो कहती है, टॉम ने क्या करा, एक बूढ़ी औरत से शादी कर ली और मर गई और सब कुछ किसके लिए छोड़ गई? टॉम के लिए छोड़ गई। जॉर्ज रामसे बीट his clan और ये कहकर उसने अपनी मुट्ठियाँ जॉर्ज रामसे ने टेबल पर ज़ोर से देकर मारी। It's not fair ये सही नहीं है, मैं तुम्हें बता रहा हूँ ये सही नहीं है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। मतलब टॉम की जो लाइफ थी उसे लगता था कि जब वो फिफ्टी ईयर्स का हो जाएगा तब उसे रियलाइज़ होगा कि उसने पूरी लाइफ अपनी ख़राब कर दी है और अब उसके पास पैसे नहीं है, लेकिन एंड में भी उसने वो कैसी एक लग्जरियस लाइफ जीने के लिए उसने अपना क्या कर लिया, अपना मैनेजमेंट कर रखा था। I could not help it तो जब उसने ये बात सुनी तो उसने बोला मैं खुद को नहीं रोक पाया हंसने से। I burst into a shout, मैं ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। मतलब जो उसकी बातें सुन रहा था ना राइटर, वो बोला एज I look, लेकिन जब मैंने जॉर्ज का दुखी दुखी चेहरा देखा तब भी मुझे हँसी आ रही थी। मतलब कोई आपको अपने दुख बता रहा है, इतना दुखी है और आप उसकी बातों पर हंस रहे हैं। तो जॉर्ज नेवर फॉरगिव मी, तो जॉर्ज ने मुझे उसके लिए कभी माफ़ नहीं किया। लेकिन टॉम मुझे कभी मिलता था तो वो क्या पूछ मुझसे डिनर, मतलब जो इतने महँगे महँगे होटल्स में डिनर करता था, मुझसे पूछता था अपने चार्मिंग जो इसका इतना शाली शानदार घर था मेफेयर में, वहाँ वो मुझे बुलाता था और डिनर पे इनवाइट करता था। एंड if he occasionally, और वो कभी कभी मुझसे कुछ रकम उधार भी मांग लेता था, तो वो उसकी हैबिट मतलब उसकी आदत थी कुछ ना कुछ उधार मांगने की, उस वजह से वो माँगता था। It is never more than a, वो कभी एक सिक्के से ज़्यादा नहीं होती थी, क्योंकि उसके पास अब भी इतना पैसा था कि उसे किसी से पैसे उधार लेने की कोई ज़रूरत नहीं थी अब। लेकिन फिर भी अपनी हैबिट के बारे, हैबिट के तौर पर होता है ना, इंसान की नेचर कभी नहीं बदलती है, तो अपनी जो उसकी नेचर थी पैसे मांगने की, तो कभी कभी मुझसे मांग लेता था, लेकिन वो बहुत कम होती थी रकम। ठीक है बच्चों, तो ये थी स्टोरी। तो इसलिए वो the ant and the grasshopper की बात बताता है, जिसमें ग्रास होपर एंजॉय करता है। तो ये जो टॉम और जॉर्ज की स्टोरी थी, एक्चुअल में क्या हुआ, टॉम ही लास्ट में भी एंजॉय करता है। ठीक है बच्चों, तो अब आप इसकी पीडीएफ में से वर्क देख के अपनी कॉपी में करेंगे।